Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डिस्कस करने वाला हूं, जिसके रिगार्डिंग आपको सब, आप सभी को जो है काफी सारे डाउट्स आ रहे हैं। तो HNBU की जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड है या स्ट्रे राउंड जो है काउंसलिंग का, उसका नोटिफिकेशन कल ऑफिशियल वेबसाइट पर आया था, जिसके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्म किया था। तो सभी कोर्सेज के लिए जो ये ऑप्शन, अ, मतलब एक्टिव हुए जो नर्सिंग और पैरामेडिकल के कोर्सेज हैं, ठीक है। तो, अ, यहाँ पर जो एक नोटिस भी, अ, रिलीज किया गया था, ठीक है, जो कि मैंने अभी चेक करा वेबसाइट पर, तो ये स्ट्रे राउंड की काउंसलिंग के रिगार्डिंग ही था और उसमें ये लिखा है कि, अ, फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी को जो है रात में 8 बजे तक जो है आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। और कल जो इन्होंने, अ, वो अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में जो हेडलाइन, अ, रिलीज की थी, वो उसमें जो टाइमिंग लिखी थी वो 5 बजे लिखी थी। तो जो करना है तो 5 बजे तक ही कर लेना, क्योंकि इसमें 8 बजे लिखा है तो ये गलत भी हो सकता है, ठीक है ना। और फिर अगर इन्होंने 5 बजे, अ, वो मतलब वेबसाइट को बंद कर दिया वहां पर, मतलब जो भी उसका प्रोसेस है वो बंद कर दिया, तो फिर आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, क्लियर है। तो 5 बजे से पहले पहले कर लेना। अब यहाँ पर ये डाउट आ रहा है कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा या नहीं होगा, रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आ रहा है, कोई बोल रहा है कोई नहीं, मतलब कोई बोल रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखो, मैंने कैंडिडेट का कल ही कर दिया था, जो मैं, जो मैंने कल आपको वीडियो में बताया था कि मैंने जो है लॉगिन करके चेक करा है और बस वहां पर ये पूछ रहा था कि आपको स्ट्रे राउंड में पार्टिसिपेट करना है या नहीं करना है। तो उसमें बाय डिफॉल्ट जो है नो का ऑप्शन आ रहा था और उसमें मैंने यस पर क्लिक कर दिया था, उसके बाद कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो अब कुछ कैंडिडेट्स बोल रहे थे कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी हो रहा है, चॉइस फिलिंग भी हो रही है, ठीक है। अब कुछ बोल रहे हैं कि जिसने मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करा वो पार्टिसिपेट इसमें नहीं कर पाएगा। तो देखो, जिसको पार्टिसिपेट करने का मन है, भले ही आपके मार्क्स कितने भी हो, लेकिन एक बार क्या करो, सभी लोग लॉगिन करके चेक कर लो। लॉगिन करने के बाद, चेक करने के बाद जो है वहां पे अगर आपको रजिस्ट्रेशन करने का कुछ भी ऑप्शन आ रहा है, कुछ भी वो डिटेल मांग रहा है, ठीक है, तो वो आप कर दो। और फीस वगैरह जो मैंने जिस कैंडिडेट का करा है, सिर्फ मैंने यस करके छोड़ दिया था। अब उसके बाद मैंने अभी दोबारा लॉगिन करके देखा तो ना तो वहां पर कोई भी रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन आ रहा है, ना वहां पर कोई फीस पे करने का ऑप्शन आ रहा है, और ना ही वहां पर जो है चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। चॉइस फिलिंग ऊपर लिखा हुआ आ रहा है पोर्टल के ऊपर, वहां पर इन प्रोसेस लिखा है, लेकिन उस पर आपने देखा होगा उसका जो कलर है वो ग्रीन नहीं है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो जो मैंने आपको कल बताया था कि इसमें सिर्फ ये पूछ रहे हैं कि आपको पार्टिसिपेट करना है तो यस कर दो, अदरवाइज उसको नो रहने दो। दूसरी चीज ये है मेरे अकॉर्डिंग कि जिसने मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट करा था तो शायद वही इसके लिए एलिजिबल होंगे। बाकी खुद से लॉगिन करके एक बार चेक कर लो, क्योंकि मुझे हर किसी कैंडिडेट का, अ, जो केस है वो नहीं पता है, ठीक है। क्योंकि मैंने जिस कैंडिडेट के मैं किया लॉगिन करके यस ऑप्शन पे जो क्लिक करा, वो ऐसा कैंडिडेट था जिसने मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट किया था। तो अब ऐसा कोई कैंडिडेट है जिसने मॉपअप में पार्टिसिपेट नहीं किया तो वो अपना लॉगिन करके चेक कर ले, कुछ भी हो रहा है तो कर लो, रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो कर लो, फीस पे करनी है तो कर दो, ठीक है, चॉइस फिलिंग भी हो रही है तो कर लो। और कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आप कुछ नहीं कर सकते। और जिन्होंने मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट किया था तो उनसे भी अगर वैसे यस और नो में पूछ रहा है तो वो ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट नो होगा। अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो उस पर यस कर देना। उसके बाद अगर कोई ऑप्शन आता है तो जो भी पूछेगा वो फिल कर लेना, वैसे वो नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो मैंने जिस कैंडिडेट का करा है उसमें सिर्फ यस करके छोड़ दिया था मैंने, और उसके बाद कोई भी ऑप्शन वहां पर नहीं आ रहा, ना फीस पे करने का आ रहा है, ना चॉइस फिल करने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अब कुछ कैंडिडेट्स का सवाल ये था कि क्या सीट अपग्रेड कर सकते हैं, तो देखो जो जनरली अलग अलग कोर्सेज में काउंसलिंग होती है तो मॉपअप राउंड के बाद जो स्ट्रे राउंड होता है काउंसलिंग का, जैसे नीट की अगर मैं बात करूं तो वहां पर देखो क्राइटेरिया ये होता है कि जिसने मॉपअप में पार्टिसिपेट करा है वो एलिजिबल है स्ट्रे राउंड के लिए। दूसरी चीज ये होती है कि स्ट्रे राउंड में जो है आपको चॉइस फिलिंग का दोबारा से मौका नहीं मिलता, आपकी चॉइसेस वही वाली मानी जाती हैं जो आपने मॉपअप राउंड में फिल करी थी, ठीक है। तीसरी चीज ये है कि सीट स्ट्रे राउंड में सिर्फ उन्हीं को अलॉट होती है जिनको मॉपअप राउंड में कोई सीट अलॉट नहीं हुई थी। तो इस पॉइंट से जो है मतलब ये जो वाला जो क्राइटेरिया अगर यहाँ पर भी अप्लाई हो रहा है तो इसके अकॉर्डिंग जो है आप अगर अपग्रेड करने की बात सोच रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता। जो अगर आपको मॉपअप राउंड में सीट मिल चुकी है, ठीक है, तो आप यहाँ पर जो एलिजिबल नहीं होगे अपग्रेडेशन के लिए, ठीक है। बाकी खुद से लॉगिन करके चेक कर लो क्योंकि हर किसी का केस अलग हो सकता है। आपके में पेमेंट का ऑप्शन शो कर रहा है तो कर दो, ठीक है, फिल चॉइस फिल करने का ऑप्शन आ रहा है तो कर दो। वैसे मेरे अकॉर्डिंग मैंने जितना चेक कर लिया है कैंडिडेट के लॉगिन से तो मुझे ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं दिया, ठीक है। सिर्फ मैंने यस करके छोड़ दिया था, उसमें सिर्फ एक ऑप्शन आ रहा था कि do you want to participate in stray round, तो मैंने सिर्फ यस कर दिया था, उसके बाद उस पर कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अपने आप से करके देख लो। बाकी जब और कोई अपडेट आएगा तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी बस अभी ये नोटिस है और सीट मैट्रिक्स शायद वेबसाइट पर अपलोड होगी तो वहां से जाके चेक कर लेना। सीट्स आपको पता लग जाएंगे कि कोर्सेज में अलग अलग कोर्सेज में कितनी सीट्स बाकी हैं हर कॉलेज में, ठीक है। तो इतना ही अपडेट मुझे देना था, ठीक है। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो मुझे इंस्टा पे भी सेंड कर सकते हो। मैंने अभी तक आ, मतलब कुछ का रिप्लाई करा, कुछ का नहीं करा है, तो जिसका रिप्लाई नहीं करा तो उसका भी रिप्लाई मैं जल्दी कर दूंगा, ठीक है। तो I hope अगर आ, मतलब ये इन्फॉर्मेशन अगर हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। और कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। Okay, so thank you and have a nice day.